दोस्तों नमस्कार, KRISHNA GS classes में आपका स्वागत है। आज इकोनॉमिक्स का टॉपिक है अर्थव्यवस्था के प्रकार, type of economics है, जो कि SSC, railway, defence, PCS, दरोगा, एनडीए, सीडीएस इत्यादि एग्जामों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, और यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन अवश्य दबाएं ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मेरे चैनल पे general knowledge, general science, current affairs एवं क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन का वीडियो उपलब्ध है, जिसे एक बार अवश्य देखें, जो आपके competitive exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, बहुत ही मददगार होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर अवश्य करें। तो चलिए, अर्थव्यवस्था के प्रकार, type of economics है। तो जो अर्थव्यवस्था के प्रकार होते हैं वो मुख्य रूप से हम लोग जो पहला वर्गीकरण करेंगे वो संसाधन के स्वामित्व पे करेंगे। ठीक है, जो संसाधन होता है, पिछला वीडियो में आप देखे होंगे कि जो हम संसाधन का चर्चा किए थे कि उत्पादन के साधन और उत्पादन के जो साधन जिसे इंग्लिश में फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कहा जाता है, और जो उत्पादन के साधन हम पांच बताए थे। एक बताए थे आपको भूमि, दूसरा बताए थे पूंजी, श्रम, संगठन और साहस। यदि पांच चीज रहेगा तब जाकर आप किसी वस्तु को उत्पादित कर पाइएगा। उस आधार पे आज पहला वर्गीकरण करते हैं, अर्थव्यवस्था के पहला प्रकार देखते हैं संसाधन के स्वामित्व पे। ठीक है, ownership of resources भी बोल सकते हैं, ओनरशिप रिसोर्सेस। तो संसाधन के आधार पे वर्गीकरण करेंगे। तो संसाधन के आधार पे अर्थव्यवस्था है जो तीन प्रकार के होता है। ठीक है, पहला हो गया पूंजीवाद, दूसरा हो गया समाजवाद और तीसरा हो गया मिश्रित अर्थव्यवस्था। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और जिसे इंग्लिश में आप capitalist इकोनॉमिक बोलते हैं, capitalist इकोनॉमी। दूसरा को आप बोलते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था, socialist, और तीसरा को बोलते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था, इसे मिक्स्ड इकोनॉमी बोला जाता है। ठीक है, तो जो एक संसाधन होता है उसके आधार पे अर्थव्यवस्था तीन प्रकार के होते हैं। पहला, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में जितने संसाधन है, भूमि है, पूंजी है, श्रम है, संगठन है और साहस है, उस पे निजी व्यक्ति का अधिकार रहेगा। मतलब ऐसा देश जहाँ पे हर एक चीज, हर एक वस्तु जो एक तरह से उत्पादित हो रहा है या कोई वस्तु का सेवा मिल रहा है, उस पे किसका अधिकार होगा? निजी व्यक्ति का। इसमें है जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में निजी व्यक्ति का अधिकार रहता है। ठीक है, निजी व्यक्ति का अधिकार रहेगा, प्राइवेट। जबकि समाजवादी अर्थव्यवस्था में वहां उस देश में जितने वस्तु का उत्पादन होगा उसमें सरकार का हस्तक्षेप रहता है। यदि पेन बनाना है तो पेन भी है जो सरकार का ही विभाग बनाएगा। जबकि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में अधिकतर वस्तु का जो उत्पादन होगा वो प्राइवेट व्यक्ति, हम आप ये सब कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सरकार और जो मिश्रित अर्थव्यवस्था होता है इसमें सरकार का भी भागीदारी रहता है और व्यक्ति, निजी व्यक्ति का भी रहता है। मतलब सरकार और निजी व्यक्ति ये दोनों का हस्तक्षेप रहता है। सरकार और प्राइवेट व्यक्ति ये दोनों का उद्देश्य रहेगा। उसी तरह से आगे देखते हैं पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है उसमें क्या होता है कि जो आर्थिक क्रियाकलाप कर रहे हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी करते हैं, आर्थिक क्रियाकलाप, इकोनॉमिक एक्टिविटी, उसमें निजी व्यक्ति का ही एक तरह से हस्तक्षेप रहता है। मान लीजिए इस पेन का उत्पादन करना है तो इस पेन का कितना उत्पादन किया जाएगा, इस पेन की तरह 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 का कुछ और क्वालिटी होगा, उसको कितना मात्रा में बाजार में भेजा जाए या बनाया जाए, ये सब निजी व्यक्ति ही एक तरह से डिसाइड करते हैं। सरकार मात्र उस देश में एक प्रकार से प्रशासन देखेगा, लॉ एंड ऑर्डर देखता है और कानून ये सब देखेगा। ठीक है, अधिक जो वस्तु का उत्पादन हो रहा है उसमें सरकार जो हस्तक्षेप नहीं करता है। जबकि यहाँ पे क्या होता है, समाजवादी में क्या होता है कि जो वस्तु का उत्पादन होगा उसमें सरकार का हस्तक्षेप रहता है। सरकार है जो, गवर्नमेंट है जो डिसाइड करेगा कि वस्तु का उत्पादन कितना किया जाए। मान लीजिए पेन है या कोई दूसरी वस्तु है, उसका उत्पादन कितना किया जाए। इसमें क्या होता है, इसमें सरकार का एक प्रकार से हस्तक्षेप रहता है आर्थिक क्रियाकलाप में। जबकि मिश्रित अर्थव्यवस्था, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, इसमें कुछ वस्तु, क्योंकि मिश्रित अर्थव्यवस्था में कुछ वस्तु का जो उत्पादन है जो सरकार करती है और कुछ वस्तु का उत्पादन है जो निजी व्यक्ति करते हैं, ठीक है। जैसे भारत में आप देखते होंगे कि भारत का जो अर्थव्यवस्था है जो मिश्रित अर्थव्यवस्था है, यहाँ पे वस्तु का उत्पादन कुछ है जो सरकार की तरफ से भी किया जा रहा है और कुछ वस्तु का उत्पादन है जो निजी व्यक्ति भी करते हैं। तो यहाँ पे दोनों लोग आर्थिक क्रियाकलाप में भागीदार रहते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, जो उद्देश्य रहता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का जो एम रहता है, तो क्या एम रहेगा इनका? वो लाभ कमाना, ठीक है ना। इनका मुख्य उद्देश्य जो एम रहेगा वो लाभ कमाना होता है। जबकि समाजवादी अर्थव्यवस्था में इनका जो मुख्य उद्देश्य रहता है जन कल्याण करना, ठीक है, जन कल्याण करना, सोशल वेलफेयर, सोशल वेलफेयर करते हैं सरकार है। मान लिया जाए कि आपको पटना से दिल्ली जाना है और एक प्रकार से सरकारी ट्रेन है, ठीक है, सरकार का ट्रेन है, तो सरकार है जो वहां पे कम कीमत वसूलती है। जबकि आप फ्लाइट से जाते हैं जो कि निजी व्यक्ति का रहता है, तो आपको पटना से दिल्ली जाने में ज्यादा पैसा का भुगतान करना पड़ता है, ठीक है। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था का जो मुख्य उद्देश्य रहता है जन कल्याण करना, जबकि मिश्रित अर्थव्यवस्था में जो सरकार रहेंगे उनका जो वस्तु का उत्पादन करेंगे वो कम कीमत पे करेंगे, ठीक है, क्योंकि सरकार का उद्देश्य रहता है जनता की भलाई, जनता का कल्याण करना, जबकि निजी व्यक्ति का उद्देश्य है लाभ कमाना। तो एक तरह से क्या करेंगे, लाभ कमाएंगे, ठीक है, इस प्रकार से रहता है। अगला और कुछ पॉइंट देख लेते हैं इसका। यहाँ पे जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में जो वस्तु का मूल्य का निर्धारण होता है, ठीक है, जो प्राइसिंग होता है वस्तु का मूल्य का निर्धारण वो बाजार के शक्ति पे होता है, ठीक है। बाजार क्या चाह रहा है, बाजार में मान लिया जाए कि आप इस पेन को मार्केट में या आप सब्जी लाने जाते होंगे तो सब्जी आप देखते होंगे कि सब्जी यदि कम है और जो खरीदने वाले हैं जो ज्यादा हैं, तो ऑटोमेटिकली क्या किया जाता है कि सब्जी वाला उसका दाम को बढ़ा देता है। तो यहाँ पे बाजार की शक्ति के आधार पे पैसा का निर्धारण किया जाता है, बाजार का शक्ति, बाजार के शक्ति, डिमांड एंड सप्लाई रूल चलता है, कितना डिमांड किया जा रहा है और कितना उसका सप्लाई मिल रहा है, इस आधार पर उस वस्तु का मूल्य का निर्धारण होता है। जबकि यहाँ पे सरकार का उद्देश्य है जो लाभ, एक तरह से जन कल्याण करना, तो यहाँ पे इस तरह का चीज नहीं सोचा जाता है, ठीक है। ये नहीं है कि वस्तु कम है तो सरकार है जिसका कीमत है जो बढ़ा देगी, और यहाँ पे दो तरह के लोग हैं जो आर्थिक क्रियाकलाप कर रहे हैं। तो सरकार है जो जन कल्याण सोचता है, सरकार क्या करेगा, जन कल्याण करेगा, जबकि निजी व्यक्ति है जो एक प्रकार से बाजार के शक्ति के आधार पे मूल्य का निर्धारण करेंगे, बाजार के शक्ति। और जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है उसे अनियोजित, अनप्लान्ड, ठीक है, उसे कैसी अर्थव्यवस्था बोला जाता है, अनियोजित अर्थव्यवस्था, अनियोजित, अनप्लान्ड, अनप्लान्ड। जबकि ये सबको एक प्रकार से नियोजित अर्थव्यवस्था बोला जाता है, ठीक है। सरकार का जो भी चीज होता है वो प्लानिंग होता है और प्लानिंग करने के बाद ही उसको कार्य में परिणत किया जाता है। और मिश्रित अर्थव्यवस्था को भी हम लोग नियोजित अर्थव्यवस्था बोलते हैं, नियोजित। तो आप देखिए कि संसाधन के आधार पे, संसाधन के स्वामित्व के आधार पे अर्थव्यवस्था के प्रकार। अगला जो हम लोग अर्थव्यवस्था के प्रकार देखेंगे उसमें है आय के आधार पे, कौन सा देश है जो ज्यादा कमा रहा है या कम उसका आय है, ठीक है, इस आधार पे वर्गीकरण करेंगे। तो अगला हम लोग देखते हैं आय के आधार पर अर्थव्यवस्था के प्रकार। आय के आधार पे, बेसिस ऑफ इनकम, ठीक है ना, बेसिस ऑफ इनकम। और इस आधार पे देखते हैं तो इसका जो शुरुआत किया था विश्व बैंक किया था, ठीक है, वर्ल्ड बैंक किया था, विश्व बैंक, जो आय के आधार पे जो अर्थव्यवस्था को बांटते हैं, कौन सा देश है जो किस प्रकार के अर्थव्यवस्था में डालिएगा, इसका शुरुआत कौन किया, वर्ल्ड बैंक किया, वर्ल्ड बैंक, ठीक है। चलिए इसमें क्या देखा जाता है कि प्रति व्यक्ति आय, जो विश्व बैंक जो निर्धारण किया है आय के आधार पे, उसमें प्रति व्यक्ति आय के आधार पे उस अर्थव्यवस्था का तरह तरह के नाम दिया जाता है। तो प्रति व्यक्ति आय के आधार पे इस व्यवस्था का वर्गीकरण किया जाता है। प्रति व्यक्ति आय, इंग्लिश में pci, per capita income कहते हैं। और वर्ल्ड बैंक ने जो वर्गीकरण किया है उसमें तीन तरह के वर्गीकरण किया है आय के आधार पर: कम आय वाली अर्थव्यवस्था, मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था और उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था। पहला देखते हैं कम आय वाली अर्थव्यवस्था।
और इंग्लिश में इसे कहा जाता है low income economy, low income economy. दूसरा हो जाएगा मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था, और इंग्लिश में बोलेंगे मीडियम इनकम इकोनॉमी। और लास्ट जो वर्गीकरण किया है उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था, इसे हाई इनकम इकोनॉमी बोला जाता है, हाई इनकम इकोनॉमी। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं कम आय वाली जो अर्थव्यवस्था है, वर्ल्ड बैंक है जो किस आधार पे वर्गीकृत किया है। तो आप देखिए कि प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम के आधार पे वर्गीकृत किया है। लेकिन प्रति व्यक्ति आय कितना होगा जिसे आप कम आय वाली, इसके जो वर्ल्ड बैंक बताया है $1025 तक, ठीक है, $1025 तक जिसका इनकम है, जिस देश में प्रति व्यक्ति आय का इनकम है $1025 तक है, उस अर्थव्यवस्था को कम आय वाली अर्थव्यवस्था कहते हैं। जबकि मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था में $1026, ठीक है, $1026 से लेकर $12,325 तक, ठीक है, मतलब इसके बीच में है, $10,026 से $12,325 तक है, उस आय वाली जो अर्थव्यवस्था होगा उसे मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था होगा। मतलब जिस देश में प्रति व्यक्ति आय जो हम लोग गणना करेंगे उसमें इस रेंज आना चाहिए। और उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था में 12,300, सॉरी यहाँ पे 75 कर दीजिएगा, $376 से अधिक है, वैसी अर्थव्यवस्था को उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था कहते हैं। मतलब $12,376 या उससे अधिक प्रति व्यक्ति आय यदि आता है, वैसी अर्थव्यवस्था को उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था कहते हैं। जो कम आय वाली अर्थव्यवस्था है उसे अल्प विकसित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। यदि एग्जाम में पूछ दिया जाए कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था किसे कहा जाता है, कम आय वाली अर्थव्यवस्था, मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था और उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था, तो आपका आंसर होना चाहिए कम आय वाली अर्थव्यवस्था को ही अल्प विकसित।
अल्प विकसित अर्थव्यवस्था कहते हैं, ठीक है, अल्प विकसित, और इंग्लिश में underdeveloped economy, ठीक है। जबकि मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था को विकासशील अर्थव्यवस्था कहा जाता है, विकासशील, इसे इंग्लिश में developing economy कहते हैं, डेवलपिंग। और उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था को विकसित अर्थव्यवस्था कहा जाता है, विकसित, इसे डेवलप। अब कम आय वाली जो अर्थव्यवस्था होगा वहां पे परंपरागत जो उनके बाबा परदादा ये सब जो कार्य कर रहे थे वही चीजें अभी तक है, ठीक है। मान लिया जाए कि खेती हो रहा था हल और बैल से पहले, आज से 300 वर्ष पहले जो हल और बैल से हो रहा है आज भी उसी तरह से हो रहा है। ऐसा अर्थव्यवस्था को हम लोग कम आय वाली अर्थव्यवस्था या परंपरागत अर्थव्यवस्था भी कह सकते हैं। जबकि मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि विकास की लहर शुरू हो जाता है, ठीक है। मान लिया जाए कि डेली आप देखते हैं कि घर बन रहा है, फैक्ट्री बन रहा है, रोड बन रहा है, इस सब चीज विकास का कार्य का शुरुआत हो गया है, विकास का लहर का शुरुआत हो गया है। तो ऐसी अर्थव्यवस्था को मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था कहते हैं। जबकि उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था में रोड भी बहुत ही अच्छा है, ठीक है, हॉस्पिटल भी ठीक ठाक है, जितने भी जो व्यवस्था है वो बहुत ही अच्छे कंडीशन में है। यहाँ पे मात्र मेंटेनेंस किया जाता है, रोड हल्का सा खराब हुआ तो उसको मेंटेन कर दिया गया है, हॉस्पिटल यदि खराब है तो हल्का फुल्का जहाँ भी है उसको सुधार दिया गया। उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था उसी तरह का रहते हैं। विकसित देश जैसे अमेरिका, फ्रांस, जापान, ये सब का जो व्यवस्था है बहुत ही उच्चतर एक तरह से व्यवस्था माना जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देख लिए, और ये हो गया आपका परंपरागत, परंपरा से जैसे दादा परदादा लोग कर रहे थे वो सभी देख रहे थे। तो आय के आधार पे आप क्या देखें, विश्व बैंक है जो तीन प्रकार का एक तरह से कैटेगराइज किया, ठीक है, कम आय वाली अर्थव्यवस्था, मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था और उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था। और कम आय वाली अर्थव्यवस्था को बताया गया कि जिसका इनकम है जो 1025 डॉलर तक प्रति व्यक्ति आय, ठीक है, प्रति व्यक्ति आय मतलब कुल जो देश का जो आय है उससे जनसंख्या, उस देश की जनसंख्या में भाग देने पे जो आय आ रहा है, ठीक है, उसी को हम लोग प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। तो 1025 डॉलर तक है तो उसे कम आय वाली या अल्प विकसित या परंपरागत या अंडर डेवलप्ड अर्थव्यवस्था कहते हैं। जबकि मध्यम आय वाली में 1026 डॉलर से लेकर 12,375 डॉलर तक प्रति व्यक्ति आय है, उसे मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था या उसे विकासशील अर्थव्यवस्था कहते हैं। भारत की भी जो अर्थव्यवस्था है वह विकासशील है। आप देखते होंगे कि डेली है जो रोड का एक तरह से निर्माण हो रहा है, घर बन रहा है, पुल बन रहा है, ठीक है, तरह तरह के विकास के कार्य हो रहे हैं। तो भारत में जो प्रति व्यक्ति आय है जो $1026 से लेकर $12,375 तक है, जबकि उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था को हम लोग विकसित अर्थव्यवस्था कहते हैं। चलिए एक और वर्गीकरण देख लेते हैं प्रकार में, दूसरे देशों के साथ संबंध, ठीक है, यदि दूसरे देश के साथ व्यापारिक संबंध है कि नहीं, उस आधार पर भी अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण किया जाता है। ये भी एग्जाम में पूछ दिया जाता है। और ये दूसरे देशों के साथ जो संबंध के आधार पर करते हैं वो है जो दो प्रकार का है, एक है आपका खुली अर्थव्यवस्था और दूसरा है आपका बंद अर्थव्यवस्था, मतलब open economy and close economy. चलिए लास्ट है आपका अर्थव्यवस्था के प्रकार, दूसरे देशों के साथ व्यापारिक संबंध, ठीक है, इस आधार पर जो वर्गीकरण करते हैं वह दो प्रकार के होता है, एक होता है बंद अर्थव्यवस्था और दूसरा होता है खुली अर्थव्यवस्था। बंद अर्थव्यवस्था और जिसे क्लोज इकोनॉमी कहते हैं, और दूसरा हो गया आपका खुली अर्थव्यवस्था, इसे close economy. देखिए जो बंद अर्थव्यवस्था होता है वो देश है जो अपना देश में जो चीज उत्पादन हो रहा है उसी पे आश्रित है, वो न दूसरे देश के साथ कोई वस्तु न ले रहा है न ही दे रहा है, जो वस्तु उत्पादन हो रहा है उसी से अपना गुजारा कर रहा है। इसका मतलब हुआ कि उस देश में न तो निर्यात करता है, ठीक है, नहीं अपना वस्तु को दूसरे देश में भेजता है और न ही आयात करता है। यदि जरूरत पड़ेगा भी तो दूसरे देशों से सामान नहीं मंगवा सकता है, मतलब अपना देश में जो है उसी से एक तरह से काम चलाता है। तो निर्यात को हम लोग एक्सपोर्ट बोलते हैं और आयात को इंपोर्ट। यहाँ पे बंद रहता है, ठीक है। और ऐसा अर्थव्यवस्था है जो एक तरह से विकास नहीं कर सकता है, ठीक है, जो बंद अर्थव्यवस्था है, क्योंकि अपने आप पे आश्रित रहता है, दूसरे देश उसको मदद नहीं कर पाते हैं। जबकि खुली अर्थव्यवस्था में आयात और निर्यात, ठीक है, या निर्यात या आयात, निर्यात एवं आयात दोनों चीज होता है। जैसे भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो खुली हुई अर्थव्यवस्था है। भारत है जो अपना देश से जो भी सरप्लस सामान है या जिस वस्तु का ज्यादा फायदा है वो दूसरे देशों में बेचता है, तो वही बेचने को हम लोग निर्यात बोलते हैं। और जब भारत को कुछ ऐसे वस्तु हैं जिसका यहाँ पे उत्पादन कम है तो दूसरे देशों से मंगाता भी है, तो दूसरे देश से मंगाना ही आयात बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों एक तरह से हो रहा है। खुली अर्थव्यवस्था में निर्यात और आयात दोनों होता है, जबकि बंद अर्थव्यवस्था में निर्यात और आयात दोनों बंद रहता है। Thank you friend.